सहायिका संघ की अध्यक्षा गीता बाग की बहाली की मांग को लेकर आंगनबाड़ी सहायिका व कार्यकर्ता महिलाओं ने परियोजना कार्यालय का घेराव कर नारेबाजी की। आंगनबाड़ी संघ के प्रांतीय आह्वान पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता व सहायिका संघ के द्वारा परियोजना अधिकारी रचिता नायडू के दफ्तर का घेराव कर जमकर नारेबाजी की गई। दरअसल पिछले दिनों आंगनबाड़ी कार्यकर्ता व सहायिका संघ के द्वारा वेतन वृद्धि किए जाने की मांग को लेकर प्रदर्शन किया गया था, जिसका नेतृत्व जुझारू आंगनबाड़ी कार्यकर्ता व सहायिका संघ की अध्यक्षा गीता बाग के द्वारा किया जा रहा था। उनके इस कार्य को देखते हुए परियोजना अधिकारी रचिता नायडू ने गीता बाग को बर्खास्त कर दिया, जिस पर नाराजगी जताते हुए सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं ने जिला परियोजना अधिकारी रचिता नायडू के दफ्तर का घेराव किया और तत्काल गीता बाग की बहाली की मांग की और कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया। इस संबंध में आंगनबाड़ी की पदाधिकारियों ने प्रतिक्रिया दी।
देखिए, मैं तो ये बोलूँगी कि पूरा दमनकारी नीति अपना रही है और कहीं ना कहीं अपना व्यक्तिगत दुश्मनी निकाल रही है सीडीपीओ। अगर ये हमारी गीता बहन को बहाल नहीं करती तो बिल्कुल हमारे पूरे प्रांतीय बॉडी बैठ के रणनीति बनाएँगे और बहुत जल्दी हम यहाँ दुर्ग में अभी तो चुनौती दी है कि जुझारू संगठन को अपना बुलाव करके परियोजना अधिकारी के द्वारा। तो अभी पदाधिकारी आए हैं पूरे ज़िले से हम अगर बहाल नहीं करती हमारी बहन को तो बिल्कुल पूरे ज़िले का ज़िले, पूरे छत्तीसगढ़ हमारी जुझारू बॉडी दुर्ग जिला में बैठ जाएँगे आके। और धरने में बैठने के बाद हमारी बहन को देखते हैं कि वो बहाल करती कि नहीं करती, या तो फिर हमारे जुझारू में संगठन में दम है तो हम उस परियोजना अधिकारी कहाँ से कहाँ भेज देंगे, हम वो भी बता देंगे।
सभी संयुक्त मंच में हड़ताल किए थे अट्ठाईस तारीख से और 6 फरवरी से हमारा जुझारू संगठन हड़ताल में उतरा था। उसी बीच सत्ताईस, छब्बीस तारीख को मुझे फ़ोन आया परियोजना अधिकारी मैडम के द्वारा और निर्धन कन्या विवाह के लिए मोबाइल नंबर मांगा गया था। मैं अध्यक्ष होने के नाते वैसे तो हम लोग पूरा काम करते हैं, है ना, जितनी योजना है शासन की सारे काम करते हैं। और मैडम मोबाइल नंबर मांगी तो मेरे द्वारा न देने के लिए बात कही तो सीधा सीधा मैडम बोलती है कि तुम्हारा सेवा समाप्ति मैं आदेश देती हूँ करके। तो मैं बोली मैडम आप जैसा समझें। तो सुबह सोमवार के दिन तुरंत सेवा समाप्ति का आदेश जो है अनुशंसा के लिए वो मेरे व्हाट्सअप जो हम लोग का ग्रुप चलता है हमारे सेक्टर का बोरसी ग्रुप, उस ग्रुप में डाला गया और मैं शाम को देखी। उसके बाद हम लोग तुरंत 28 तारीख को हम लोग जिला कार्यक्रम अधिकारी से मतलब मैसेज में सर से समय मांगे तो सर शाम का समय दिए थे। सर से भी हम लोग चर्चा किए, लेकिन ऐसा कोई संतुष्टि वाला सर भी कोई बात नहीं किए। उसके बाद कंटिन्यू हम लोग मैडम से सर से मिले ही रहे हैं। फिर विधा विधायक सर के यहाँ भी हम लोग दो दिन उनके घर में घेराव किए थे। विधायक सर भी बोल रहे हैं कि बहाली कर दो करके, तो मैडम बोलती है हाँ कर देंगे। अब ये तो मैं नहीं बता सकती कि मैडम क्यों ऐसा घुमा रही है, वो वही बताएगी। आ, कहीं ना कहीं वो व्यक्तिगत मेरे से दुश्मनी निकाल रही है, क्योंकि जो भी मैडम कहती है कि गीता मेरा हर जगह शिकायत करती है, तो मैं शिकायत कहीं नहीं करती। जो भी है हमारे मानदेय के लिए या ईंधन के लिए जो भी राशि हम लोग की नहीं आती है, उसी चीज़ को मैं बात रखती हूँ सभी बहनों के तौर पे।
जैसा कि आप जान रहे हो, आज प्रदेश भर की आ, समस्त जिला अध्यक्ष एवं और सभी हमारे पदाधिकारी हैं और यहाँ प्रॉपर दुर्ग से हमारी बहनें हैं। गीता बाग जैसा आप जान रहे हो कि उनको बर्खास्त कर दिया गया है रुचिता नायडू परियोजना अधिकारी के द्वारा। और इन स, इसका हम खंडन करते हुए उसको निरस्त किया जाए उनके बर्खास्तगी को उसके लिए प्रदेश भर की बहनें आई थी। पहले भी मेरी उनसे बात हुई थी तो वो उन्होंने कहा था कि हमसे आप मिलकर बात करिएगा। अब मिलकर आए हैं उनको उनको कॉल कर रहे हैं तो बिल्कुल वो यहाँ पर आ रही नहीं है ना हमसे बातचीत नहीं कर रही है तो ये बहुत गलत तरीका है। हम चाहेंगे कि गलत तरीके से इनकी बर्खास्तगी हुई है। प्रदेश भर में प्रांतीय आह्वान पर जब सभी जिलों में हड़ताल हुआ है तो मात्र दुर्ग ज़िले की गीता बाग को क्यों बर्खास्त किया गया? यह कारण पूछना चाहते हैं हम परियोजना अधिकारी से। सबसे पहले बर्खास्तगी हमारे प्रांतीय पदाधिकारी और प्रांताध्यक्ष का होता है। ये नियम के विरुद्ध है। आप किस कारण से इनको बर्खास्त किए हो?
ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।